Hello दोस्तो, Welcome back to Hindi Internet Guru YouTube channel दोस्तो, आज मैं आपको बताऊंगा, अगर आपको कोई भी मैसेस करते हैं वाटसप में और करने के बाद देलेट कर देते हैं और इस तरह का इस मैसेस वाज डेलेटेट इस तरह का मैसेस आप कैसे पढ़ सकते हो अगर उसके और से डिलेट कर देते हैं फिर भी आप पढ़ सकते हो और कोई भी आपके फुन में third party एप को इंस्टेल नहीं करना है बिना किसी एप को इंस्टेल करके आप whatsapp में अगर कोई भी आपको message करके this message was deleted आते हैं तो यह message कैसे पढ़ोगे कि यह message क्या था आज मैं आपको ऐसे simple trick बताऊंगा और 100% working trick है तो इस वीडियो को ध्यान से देखना तो मेरे हाथ में दो फूने में like दिखाऊंगा तो सबसे पहले आपको एक request है जो वीडियो देख रहे हो आपको इसी खुशी में सबसे पहले वीडियो को कर देना है like और चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो जल्दी से सबस्क्राइब करके इसके साथ बैल आएगा और बाला बैल पे आपको दबा के रख देना है और जो वीडियो देख रहे हो simply नीचे add a public comment आएगा यहाँ पे आपको एक comment कर देना है WhatsApp new trick करके जैसे दोस्तों यह comment कर दूगे new WhatsApp trick तो comment हो जाएगा फिर दोस्तों आपको करना क्या है ध्यान से देखो सबसे पहले मैं जाता हूँ मेरा इस WhatsApp में और मैं इस phone से इस phone में पहले मैं आपके समने message करता हूँ जैसे मैं message करता हूँ high जैसे delete for everyone कर दिया तो यह message यहां से delete हो गया और यह जो message यहां से delete हो गया तो आप कैसे पढ़ोगी जैसे मैं कैसे पढ़ूँगा ध्यान से देखो कोई भी app को इस्टिल नहीं करूँगा यह एक setting है simply आपको करना क्या है simply आपका phone का setting में चले जाना है setting में चले जाने के बाद यहां पर search setting आएगा है अपको लिखना है notification आई f i c a t i one notification h i s t o r y यह search करना है notification history जैसे search करोगे फिर यहां पर notification history इसमें क्लिक करना है और मैंने यह setting on करके रखा है और कोई भी मुझे अगर message तो यहां पर सारा का सरा मैसेस आएगा चाहे वो मैसेस डिलेट क्यों ना कर देड़े जैसे यह लाज्ट टूइन्टी फूर आवर्ज देख सकते हो तो अभी यहां पर देख सकते हो जो Recently Cleared यही पे main चीज है जहाँ सब कुछ delete हो देंके बाद भी यहाँ पे रह जाता है जैसे दोस्त लोगों ने message क्याटा delete किया जैसे अभी मैंने इस phone से message करके delete किया जैसे high कैसे हो जैसे यह देखो high यह देखो 3 बज़ कर 43 यह देखो 44 हुआ है 343 में high फिर कैसे हो मैं इस phone से message किया था यहाँ पे save हो गया और मैं यह कोई भी third party app में नहीं कर रहा हूँ यह मैं किया कहा पे setting पे किया और यह setting आपको भी करने के लिए simply आपके phone में setting में जाना है फिर यहाँ पे लिखना है notification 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 history यह search करना है करने के बाद notification history में click करना है और यहाँ पे जो भी कोई भी message करेगा यहाँ पे आ जाएगा और यह तब ही आएगा जब आप इस history को on करोगे अगर आपका off रहेगा तो यहाँ पे save नहीं रहेगा इसलिए जल्दी से अभी notification history को on कर दो और on कर दिनकी बाद कोई भी जो भी message करते है डिलेट कर देते है इस message was deleted यहाँ पे show होने लएगा तो काफी जबर्दस setting है दोस्तों चाहे तो आप एक बाद try करके देखो फिर आप मुझे कहना तो अगर दोस्तों यह setting और यह video पसंद आया ना तो एक like जबर कर देना तो आज के लिए इतना ही फिन बिलेंगे आप से अगले दिन अगले वीडियो में जए हिंद